महीना परिश्रम से लाभ का, उतने ही बड़े खर्च का। आंखों से गिरे हुए आंसू और नज़रों से गिरे हुए लोग पुनश्च उनका स्थान कभी प्राप्त नहीं कर सकते। मकर राशि के जातक दूसरों का सम्मान करना इस बात को बड़ा महत्व देते हैं। सामने वाले व्यक्ति का सम्मान यह रिश्ते का पहिया होता है, ऐसे आपकी भूमिका होती है। इसीलिए यदि कोई व्यक्ति से बुरा व्यवहार करता है तो वह व्यक्ति आपके नज़रों से गिर जाता है, उससे आप पहले जैसी मित्रता पुनश्च नहीं कर पाते। नमस्कार, मैं astroguruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम मार्च 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है, हम विभिन्न दृष्टियों से यह महीना आपके लिए कैसा रहेगा यह सदैव बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है यह बात हम तक पहुंचे। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लाभेश मंगल देव विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि वे उच्च अवस्था में है। साथ ही क्रिएटिविटी के कारक अर्थात आपके पंचमेश भी राशि में आए हैं। उसी समय राशि स्वामी शनिदेव धन स्थान में विराजमान है। परिणाम स्वरूप धन प्राप्ति के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएं बनाना, विभिन्न कार्य करना, यह विभाग आपके व्यक्तित्व में विकसित होगा। संक्षेप में यह महीना आपके व्यक्तित्व को समृद्ध एवं संपन्न करा, करेगा, उसका आपने पूरा सदुपयोग करना चाहिए। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों को इस महीने सम्मिश्र परिणाम प्राप्त होंगे, क्योंकि आपके राशि स्वामी और भाग्येश दोनों परिवार स्थान में विराजमान हैं। वहीं पर अष्टमेश भी उपस्थित है, जिस कारण विभिन्न मार्गों से धन लाभ होना, धन लाभ के अवसर प्राप्त होना, साथ ही पारिवारिक विवाद होना, पैसों के कारण विवाद होना और उस कारण परिवार की एकता भंग होना, ऐसे सम्मिश्र परिणाम आपको प्राप्त होंगे। इसीलिए पारिवारिक एकता की ओर अधिक ध्यान दें, यह सलाह दी जाती है।
पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि आपके परिश्रम स्थान में राहु ग्रह आया हुआ है। जैसा आपको पता है, राहु केवल सिर है जो सदैव परिश्रम करता है। उसकी नज़र लक्ष्य पर होती है, वह सदैव विचार करता है। केवल सिर होने के कारण उसके पास हृदय नहीं है, इसलिए वह हृदय से विचार नहीं कर सकता या हृदय की भावनाएं उसके पास नहीं होती। केवल बुद्धि होने के कारण वह एक लक्ष्य निर्धारित करता है और किसी भी स्थिति में उसे प्राप्त करने के लिए कार्यरत रहता है। कुंडली का तृतीय स्थान उपचय स्थान होने के कारण उसे वहाँ पर अधिक अवसर प्राप्त होते हैं। उस अनुसार मकर जातक इस काल में अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बड़ा परिश्रम करेंगे। संक्षेप में, यह महीना आपके परिश्रम को समृद्ध करेगा, उसका उपयोग करें। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना अत्यंत शुभ है, ऐसा हम कह सकते हैं। वास्तु के शुभ योग निर्माण होना, वास्तु के लिए परिवार से सहयोग मिलना, पैसों की व्यवस्था होना, कर्ज की आवश्यकता हो तो प्राप्त होना, ऐसी कई चीज़ें आपको सरलता से मिलेगी, जिससे आपकी स्वप्न पूर्ति होगी, वाहन सौख्य प्राप्त होगा। इसीलिए जो जातक वास्तु या वाहन की योजना बना रहे हैं उन्हें अपने प्रयास बढ़ाने चाहिए। आपके प्रयास सफल होंगे। साथ ही आपको मातृ सौख्य प्राप्त होने वाला है। कुल मिलाकर इन सभी दृष्टियों से यह महीना शुभ कहा जा सकता है। इस काल का लाभ उठाइए। शिक्षा संतति प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना सफलता का रहेगा। विशेष रूप से मैनेजमेंट और कला के क्षेत्र में आपको बड़ी सफलता प्राप्त होगी। आप किसी खेल में अग्रसर हो तो उसमें भी सफलता का स्तर बढ़ेगा। इष्टदेव आपको आशीर्वाद देंगे, इसलिए इस काल का सदुपयोग कीजिए। विवाह के योग इस महीने आपके लिए नहीं है, लेकिन विवाह जुड़ने के योग अवश्य है, इसलिए उस दृष्टि से प्रयास करें। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना सम्मिश्र परिणामों का कहा जा सकता है, क्योंकि इस महीने आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन तीसरे सप्ताह से स्वास्थ्य का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक रहेगा। इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। आप प्रतियोगिता परीक्षाओं का अध्ययन कर रहे हो तो इस महीने अधिक परिश्रम करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि उससे अगले महीने आपके लिए सफलता के अवसर निर्माण होंगे। साथ ही मार्च महीने के प्रथम सप्ताह में आपके लिए सफलता के अवसर रहेंगे। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो तो अगली तारीख प्राप्त करने का प्रयास करें, वह उचित रहेगा।
नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो नौकरी करने वाले मकर जातकों के लिए महीने का प्रथम पखवाड़ा तो व्यावसायिक जातकों के लिए दूसरा पखवाड़ा अधिक उपयुक्त रहेगा। सफलता के अवसर निर्माण होना, कर्तृत्व के अवसर निर्माण होना, प्रेजेंटेशन करने के अवसर निर्माण होना, ऐसे कई शुभ प्रभाव आपको प्राप्त होंगे। उससे आपका कर्तृत्व बढ़ेगा, सफलता मिलेगी। संक्षेप में नौकरी और व्यवसाय इन दोनों मोर्चों पर यह महीना सफलता का, कर्तृत्व का, लाभ का कहा जा सकता है। इसलिए इस काल का उपयोग करें। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना कई शुभ संकेतों से भरा है। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो धनेश धन स्थान में वह भी मूल त्रिकोण राशि में विराजमान होना, इसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। साथ ही पंचमेश और लाभेश राशि में विराजमान होना यह भी बड़ा शुभ संकेत है। आपके चतुर्थ स्थान से गुरुदेव का गोचर शुरू है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि राहु जैसा ग्रह आपके तृतीय स्थान में अर्थात उपचय स्थान में विराजमान है। ऐसे कई शुभ संकेतों से यह महीना आपके लिए भरा है। उसके शुभ परिणाम प्राप्त होने वाला है, सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए शुक्रदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है क्योंकि वे आपके कर्मेश है। शुक्रदेव इस काल में आपकी राशि में विराजमान है। सात मार्च तक वे राशि में रहेंगे। उसके बाद वे कुंभ राशि अर्थात आपके द्वितीय स्थान में प्रवेश करेंगे। वहां से आपके कर्म की दिशा में बदलाव होगा, अर्थात आप धन लाभ के लिए उचित कर्म करेंगे, उसको उससे आपको सफलता, उचित लाभ प्राप्त होगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना बड़ा लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि आपके लाभेश राशि में विराजमान है, जिसे अत्यंत शुभ स्थिति मानी जाती है। इस स्थिति का अर्थ है कि आपके व्यक्तित्व से, आपके कर्तृत्व से आपको लाभ प्राप्त होगा। साथ ही यह लाभ आपको दीर्घकालीन सफलता देगा। संक्षेप में यह महीना आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा, इसलिए इस काल का उपयोग करें ताकि अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए इस काल में खर्च के कई कारण निर्माण होने वाले हैं। कई चीज़ों पर कई कारणों से आपका खर्च होगा। साथ ही इस काल में आपके लिए यात्रा के योग भी निर्माण होने वाले हैं। स्वाभाविक रूप से उस पर भी आपका खर्च होगा। उसके अलावा परिवार के सदस्यों पर खर्च होगा, माता जी के स्वास्थ्य पर खर्च हो सकता है। संक्षेप में यह महीना आपके लिए खर्च का रहेगा, इसलिए वैसी मानसिकता बना ले, यह सलाह दी जाती है।
हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए अत्यंत शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। इस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए आठ, सोलह और छब्बीस यह दिन शुभ रहेंगे। इसीलिए प्रयास करें कि सभी आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। साथ ही छः, चौदह और चौबीस यह दिन अशुभ रहेंगे तो हो सकता है कि इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़े, इसीलिए इन दिनों की उचित योजना बनाइए। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार मार्च महीने के उपायों का विचार करें तो मकर राशि के लिए उपाय सूचित किया जाता है कि आप काली गाय की सेवा करें। इस उपाय से शनिदेव प्रसन्न होते हैं। सबसे पहले गाय की पूजा करें, उसके बाद उसकी परिक्रमा कर बूंदी के लड्डू खिलाएं। इस उपाय से शनि दोष कम होते हैं। यह उपाय अवश्य करें। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए मार्च 2024 यह महीना कैसा रहेगा, यह समझाने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में हर हर ज्योतिष, घर घर ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।